अब सब गाड़िया किसानों ने तैयर के वे इथेनौल पर चलेगी। साट परसेंट इथेनौल, चालीस परसेंट बिजली, उसका अगर एवरेज पकड़ा जाएगा, तो 15 रुपए लीटर पेट्रोल का भाव होगा, 16 लाग करोन रुपए का इंपोर्ट है, उसके बजाए ये पैसा किसानों के घर में जाएगा, गाव संब्रुद्ध संपन्न बनेंगे, किसान अब के वलन दाता नहीं है, किसान अब उर्जादाता बने है, इथेनौल, मिथेनौल, बायो डीजल, बायो एलेंजी, बायो सी एंजी, इलेक्ट्रिक, हेडरोजन, अब किसान तैयार करेगा, मैंने मैं ट्रांस्पोर्ट का मंत्री हूँ मैंने स्कूटर लाई है बजाज, टीवी एस और हीरो की जो गन्ने के जूस से, मुलाइसिस से मक्य से, चावल से जो इथेनाल बनेगा उसके उपर हमारी स्कूटर, आटो निक्षा और कार चलेगी हमारा किसान के वल अन्न दाता नहीं, उर्जा दाता बनेगा यह हमारी सरकार की सोच है और इसलिए, अब मैं आगस्ट महिने में टोयटो कंपनी की गाड़ियों को लांच कर रहा हूँ आपको पता होगा केमरिकर के गाड़ी थी वह इनोवा है, अब सब गाड़िया किसानों ने तैयर के वे इथेनाल पर चलेगी साट परसेंट इथेनाल, चालीस परसेंट बिजली उसका अगर आवरेज पकड़ा जाएगा तो पंद्रा रूपय लीटर पेट्रोल का भाव होगा जनता का भला होगा, किसान उर्जा दाता बनेगा देश का प्रदूशन कम होगा, इंपोर्ट कम होगा सोला लाग करोन रुपय का इंपोर्ट है उसके बजाए ये पैसा किसानों के घर में जाएगा गाव संबुरुद्ध संपन बनेंगे गाव के किसान के बेटियों को रोजगार मिलेगा और इस देश का किसान के वल अन्न दाता नहीं उर्जा दाता बनेगा अब मैंने आगे भी लाया है कि CSIR और Central Research Road Organization ने सवशदन किया है कि जो परली है परली से डामबर त्यार होगा पानी पत में परली से इथेनौल त्यार हो रहा है और aviation fuel हवाई जहाँ चलने के लिए जो इंधन लगता है वो भी किसान बना रहा है यही हमारे सरकार की कमाल है पाई जेट का विमान देज आरुण से दिल्ली हमने किसानों ने तयार के वे इंधन पर लाया बैनार भायो देश की तरक्की हो रही है हम देश दुनिया के सबसे बड़ी आर्थ वेवस्ता बने है the fastest growing economy in the world हम देश में सबसे आर्थिक दुर्श से विकास करने वाला देश बने है मोदी जी के नेतरुत में 5 trillion dollar की economy आत्म निर्बार भारत इतना ही नहीं तो सुकी, सम्रुद्ध और संपन्न शक्त शाली भारत यही हमारा सपना है यही हमारा सपना है